हाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का kb learnings में। Transport of oxygen by the haemoglobin जानेंगे आज के इस वीडियो में। ये स्टार्ट करते हैं transport of oxygen through the haemoglobin, किस तरीके से Haemoglobin के थ्रू जो oxygen है उसका ट्रांसपोर्ट हो रहा है, आइए देखते हैं उसको। तो अपने लोगों ने पिछले वीडियो में जो जिसमें अपने लोगों ने बात की हुई थी कि किस तरीके से जो कार्बन डाइऑक्साइड है और जो oxygen है उसका किन किन तरीकों से, यानी कि कितने टाइप से जो हमारे ब्लड में ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है। और ब्लड क्या था, हमारे पास एक व्हीकल था जिस पे हमारी जो गैसेस थी वो वहाँ पे बैठ रही थी और जहाँ तक उनको जाना है उस लोकेशन पे जाके वो डिस्ट्रीब्यूट हो जा रही थी, फैल जा रही थी, ठीक है, या फिर गैसेस का एक्सचेंज हो जा रहा था, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि transport of oxygen, अपने लोगों ने देखा था कि थ्री परसेंट जो, जो भी जो भी oxygen है वो ट्रांसपोर्ट किया जा रहा था प्लाज्मा के थ्रू, जो कि था हमारे पास थ्री परसेंट और डिजॉल्व फॉर्म में, डिजॉल्व फॉर्म में यानी कि, अ, प्लाज्मा में घुल गया, डिजॉल्व हो गया, मिक्स हो गया उस तरीके से। अब यहाँ पे क्या है, Haemoglobin जो कि एक लार्ज अमाउंट में oxygen को ट्रांसपोर्ट कर रहा है, ये किस फॉर्म में होगा हमारे पास, oxyhemoglobin के फॉर्म में, और ये कितना होगा नाइन्टी सेवन परसेंट oxyhemoglobin, यानी कि oxygen का वर्ड आया ऑक्सी और Haemoglobin का Haemoglobin, इन दोनों को जब जोड़ देंगे तो बन गया oxyhemoglobin, यानी कि ऐसा Haemoglobin जिसमें oxygen का मॉलिक्यूल बंधा हुआ है या फिर मिक्स है, या फिर बोल दूँ कि ऐसा Haemoglobin जिसपे जो oxygen का मॉलिक्यूल है वो उसके ऊपर, अ, बैठा हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आज अपने लोग जानने वाले हैं इसी के बारे में, यानी कि oxyhemoglobin के बारे में जानेंगे। सत्तानवे परसेंट किस तरीके से जो ट्रांसपोर्ट है वो किया जा रहा है यहाँ पे। अब देखिए oxygen ट्रांसपोर्ट जब हो रहा है Haemoglobin से, तो Haemoglobin को अपने लोग रिप्रेजेंट करते हैं एच बी के फॉर्म में, यानी कि एच बी जहाँ पे भी लिखा हो, यानी कि इसका मतलब क्या होता है, Haemoglobin, ठीक है। तो Haemoglobin प्लस oxygen ये हमारा बन गया एच बी ओ टू, यानी कि oxyhemoglobin. अब देखिए यहाँ पे एक रिएक्शन दी हुई है कि लंग्स में क्या हो रहा होगा, हमारी ये जो रिएक्शन है वो कुछ इस तरीके से आगे बढ़ रही होगी, यानी कि हमारी लंग्स में जब oxygen पहुंच रही है, जो अपने लोग इनहेल कर रहे हैं, तो हमारी लंग्स के थ्रू जो भी oxygen पहुंच रही है वहाँ पे क्या हो रहा होगा हमारी लंग्स में कि oxygen और Haemoglobin, जब ये हमारी oxygen एल्वियोलाई से डिफ्यूज़ हो रही होगी तो वहाँ पे क्या हो रहा होगा कि जो भी oxygen है और Haemoglobin है ये दोनों बाइंड कर रहे होंगे और फॉर्म हो रहा होगा हमारे पास एच बी ओ टू, यानी कि oxyhemoglobin यहाँ पे बन रहा होगा। अब ये oxyhemoglobin ब्लड में बन गया और ये ब्लड हमारा ट्रांसपोर्ट किया जाएगा जहाँ पे हमारा टिश्यू है, यानी कि जहाँ तक oxygen को जाना है वहाँ तक ये, ये हमारा oxyhemoglobin यानी कि एच बी ओ टू के फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता रहेगा। अब जब ये पहुँच गया अपनी लोकेशन तक या फिर किसी ऑर्गन तक जहाँ पे oxygen की रिक्वायरमेंट है, अब यहाँ पे क्या हो रहा होगा, ये जो हमारा एच बी ओ।
O two है ये वापस से टूट रहा होगा Haemoglobin प्लस oxygen के फॉर्म में। तभी देखिए यहाँ पे लिखा, लिखा हुआ है कि लंग्स में क्या हो रहा होगा, oxygen और Haemoglobin बाइंड कर रहे होंगे और फॉर्म हो रहा होगा oxyhemoglobin. लेकिन जब यही oxyhemoglobin, Haemoglobin जब ट्रांसपोर्ट किया जा रहा होगा और फाइनली ये अपनी डेस्टिन-, डेस्टिनेशन तक पहुंच रहा होगा या फिर उस टिश्यू तक पहुंच रहा होगा जहां पे oxygen की रिक्वायरमेंट है, तो ये वापस से हमारा जो टूट जाएगा और फॉर्म हो जाएगा क्या, हमारा H B O two oxyhemoglobin टूट जाएगा और oxygen और Haemoglobin अलग-अलग हो जाएंगे। जहाँ पे जो हमारा Haemoglobin का डब्बा है वो वापस ब्लड में वापस से भेज दिया जाएगा और जो oxygen है वो हमारे पास टिश्यू को, टिश्यू oxygen को कंज्यूम कर लेगा, गैसेस का जो एक्सचेंज है वो वहाँ पे हो जाएगा। आइए इसको एक बार एलेबोरेटेड फॉर्म में देखते हैं, एक बार अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए अगर अपने लोग यहाँ पे देखने की कोशिश करें कि देखिए यहाँ पे ये क्या है, लंग्स है, और ये क्या है हमारा जो सर्कुलेटरी पाथवे है उसको अपने लोगों ने इस तरीके से समझाने की कोशिश की है। इस डाय-, इस डायग्राम के माध्यम से आपको ईजिली बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आने वाला है। तो ये है लंग्स, और लंग्स से क्या होगा, हमारे पास जो गैसेस का एक्सचेंज है वो होगा, और फाइनली जो गैसेस है वो कहाँ पे पहुँचेगी, हमारे पास टिश्यू के पास। अब यहाँ पे अपने लोगों को पता है कि भाई ये क्या फ्लो कर रहा है हमारे पास, ये है ब्लड, और ब्लड के कंपोनेंट होंगे जैसे कि Haemoglobin वगैरह, प्लाज्मा वगैरह। और अभी अपने लोगों को यहाँ पे Haemoglobin की ज़रूरत है, तो Haemoglobin अपने लोग मान लेते हैं कि Haemoglobin क्या है, एक ट्रक है। Haemoglobin क्या है, एक ट्रक है, एक खाली ट्रक है। तो खाली ट्रक को अपने लोग रिप्रेजेंट करते हैं एच बी से, यानी कि Haemoglobin का डब्बा। ऐसे समझिए कि Haemoglobin का क्या है, डब्बा है, एक ट्रक है जो कि एम्प्टी है, तो इसको अपने लोग क्या बोल रहे हैं, Haemoglobin. और इसका जो पाथ है, इसकी जो रोड है वो क्या है, ब्लड सर्कुलेशन, यहाँ से यहाँ तक इसी डायरेक्शन में ये मूव करता रहेगा, ठीक है। अभी ये सारी बात हो गई। अब देखिए क्या होगा, जो हमारा Haemoglobin का डब्बा है ये हमारा आगे पहुंचाया जाएगा, ये कहाँ पे आएगा, हमारे पास लंग्स के पास। तो अब, अब जब अपने लोगों ने एयर एट, हमारे एटमॉस्फेयर से जब एयर एंटर कर रही है हमारी लंग्स में, तो अपने लोग क्या कर रहे होंगे, हमारी लंग्स में oxygen अल्टीमेटली पहुंच रही होगी हमारी लंग्स तक। अब जब oxygen हमारी लंग्स तक पहुंच रही होगी, अब इस oxygen को टिश्यू तक पहुंचाना है, यानी कि इस रोड पे उतारना पड़ेगा और इस रोड से होते हुए हमारे पास इस टिश्यू तक पहुंचाना है इस oxygen को। अब इसके लिए अपने लोग, अ, अपने लोग काम में लेंगे एक व्हीकल जिसका नाम है हमारे पास Haemoglobin. अब क्या होगा, जो हमारे पास एम्प्टी ट्रक है, एक खाली ट्रक है, वो यहाँ पे आएगा और oxygen फाइनली हमारा इस ट्रक में भर दिया जाएगा। और इस ट्रक का नाम क्या है हमारे पास, Haemoglobin. तो Haemoglobin क्या है, एक तरीके से ट्रक की तरीके से काम कर रहा है, एक खाली ट्रक है। और अब जब हमारा जो ये ट्रक है, इस ट्रक में जब oxygen फिल कर दी गई, इस ट्रक में जब oxygen भर दी गई, तो इस ट्रक का नाम क्या हो जाएगा, Haemoglobin प्लस oxygen यानी कि एच बी ओ टू, जिसको अपने लोग रिप्रेजेंट कर रहे थे Haemoglobin के नाम से, यानी कि ऐसा ट्रक, ऐसा Haemoglobin जिसमें oxygen भर दी गई है, उसमें oxygen बाइंड कर दी गई है, अब इसका नाम क्या हो गया, एच बी ओ टू यानी कि oxyhemoglobin. अपने लोग यहाँ पे देख, देख सकते हैं कि oxyhemoglobin ये बन गया, यानी कि ऐसा ट्रक जिसमें oxygen फिल कर दी गई है। अब ये ट्रक हमारा इस रोड पे चलने के लिए तैयार है। अब ये ट्रक चलते चलते आगे आएगा कहाँ पे, टिश्यू के पास। अब ये ट्रक हमारा जो Haemoglobin है वो ब्लड के थ्रू फ्लो करते करते हमारा पहुँच जाएगा कहाँ पे, टिश्यू के पास। आइए देखते हैं, ये ट्रक हमारा आगे बढ़ गया और आगे जाते जाते ये फाइनली हमारा पहुँच गया कहाँ पे, हमारे पास जो भी टिश्यू है वहाँ तक पहुँच गया। अब इसको क्या करना है, यहाँ से oxygen को हमारे पास टिश्यू में पहुँचाना है। यहाँ से oxygen जो इस ट्रक में भरा हुआ है इसको वापस से टिश्यू को देना है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा होगा, ये जो हमारा oxygen है जो इस ट्रक में भरा हुआ था इसको ट्रक से अलग करना है। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा होगा, जो हमारे पास एच बी ओ टू है, ऐसा ट्रक जिसमें oxygen भरी हुई है, ऐसा Haemoglobin जिसमें कि oxygen फिल है, जो कि oxygen से बाइंड है, ये वापस से टूट जाएगा Haemoglobin और oxygen के फॉर्म में। तो जब ये ट्रक अपना oxygen रिलीज़ कर देगा, यहाँ से जो oxygen है वो निकाल दी जाएगी और ये oxygen हमारी टिश्यू तक पहुँचा जी, पहुँचा दी जाएगी। अब ये ट्रक वापस से खाली हो चुका है, यानी इसका क्या नाम हो गया हमारे पास वापस से Haemoglobin. तो oxyhemoglobin कब तक था, oxyhemoglobin था जब तक इस ट्रक में oxygen फिल थी, oxygen भरी हुई थी। अब जब इस ट्रक में oxygen, oxygen इस ट्रक ने हमारा जब oxygen का ट्रांसपोर्ट कर दिया हमारे पास टिश्यू को, जब इस ट्रक ने oxygen दे दी, oxygen की सप्लाई कर दी, तो अब ये ट्रक खाली हो गया और इसका नाम क्या था, Haemoglobin. तो ये क्या हो गया हमारे पास, Haemoglobin मॉलिक्यूल फ्री हो गया oxygen से। अब ये ट्रक वापस से हमारा कहाँ जा रहा होगा, लंग्स के पास, और लंग्स फिर क्या करेंगे, वापस से जो, जो भी oxygen है उसको भर देंगे और इसका फाइनली नाम क्या हो जाएगा हमारे पास, एच बी ओ टू यानी कि oxyhemoglobin. और वापस से जो हमारा ट्रक है ये आगे चलते चलते कहाँ तक पहुँचेगा, टिश्यू तक पहुँचेगा और इस टिश्यू पे जो हमारा एच बी ओ टू है ये वापस से अपना oxygen को रिलीज़ करा देगा और फाइनली ये डब्बा खाली हो जाएगा, ये जो ट्रक है ये खाली हो जाएगा और इसका नाम क्या था, Haemoglobin. तो Haemoglobin एक खाली डब्बे के तरीके से काम कर रहा है कि oxygen कहाँ से, लंग्स से तो oxygen ले रहा है और उसको फाइनली ट्रांसपोर्ट करा दे रहा है कहाँ पे, टिश्यू के पास, और वापस से जो डब्बा है वो खाली हो जाएगा और अब ये वापस से डब्बा फिर हमारा पहुंच जाएगा कहाँ पे, हमारी जो लंग्स हैं उसके पास, और वापस से जो oxygen है वो इसमें वापस से फिल की जाएगी। ठीक है, अब ये तो बात थी यहाँ तक। अगर अपने लोग इसको एक बार क्विक रिकैप में देखने की कोशिश करें तो अपने लोगों ने इससे समझा कि किस तरीके से जो oxygen थी, ये तो ये क्या है हमारे पास Haemoglobin का मॉलिक्यूल है। ये जो हमारा Haemoglobin का मॉलिक्यूल है ये हमारा आगे बढ़ गया और यहाँ पे क्या था, oxygen जो हमारे लंग्स में एंटर कर रही थी ये हमारी आ गई। ठीक है, अब जब oxygen आ गई हमारे पास लंग्स के अंदर, अब इस oxygen को हमारे पास इस ट्रक में भर दिया जाएगा और इस ट्रक में, ये ट्रक का नाम क्या है हमारे पास, Haemoglobin. अब जब इस ट्रक में oxygen फिल कर दी गई तो इस ट्रक का नाम क्या हो जाएगा हमारे पास, oxyhemoglobin. ये जो ट्रक है इस ट्रक में जब oxygen फिल कर दी गई तो इसी ट्रक का नाम क्या हो गया, एच बी ओ टू, यानी कि oxyhemoglobin. अब ये ट्रक हमारा इसी रोड पे, यानी कि जो, यानी कि जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं उनके थ्रू जो ब्लड सप्लाई हो रहा होगा उसके थ्रू जो Haemoglobin है वो पहुंचाया जाएगा कहाँ पे, टिश्यू तक। तो ये, ये ट्रक हमारा पहुंच गया कहाँ पे, टिश्यू के पास। अब जब ये ट्रक हमारा टिश्यू के पास पहुंचा तो यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा oxyhemoglobin है यानी कि एच बी ओ टू, ऐसा ट्रक जिसमें oxygen फिल था, ये वापस से क्या करेगा, oxygen अपनी सप्लाई कर देगा कहाँ पे, टिश्यू के पास। तो ये क्या है, टिश्यू, और यहाँ पे क्या कर देगा, ये अपनी जो oxygen है ये सप्लाई कर देगा। और अब फिर से ये जो हमारा डब्बा है ये खाली हो जाएगा और वापस से ये कहाँ पे जा रहा होगा, हमारे पास लंग्स के पास, और वापस से जो भी चीज़ें हैं वो परफॉर्म होंगी, वापस से इसमें गैस भरी जाएगी, जो, जो भी oxygen है वो फिल की जाएगी और वापस ये हमारा टिश्यू के पास आएगा, वहाँ पे oxygen को, अ, oxygen को वापस करेगा और फिर वापस से हमारा ये कहाँ पे पहुँच जाएगा, लंग्स के पास। तो ये जो प्रोसेस है ये सारा चलता रहता है। अगर आप लोग यहाँ पे समझने के लिए, अगर आप लोग वो यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हैं। अभी यहाँ पे हम लोग रुके हुए हैं थोड़ी देर के लिए, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिया आप लोगों ने स्क्रीनशॉट। तो यहाँ से अपने लोगों को समझ में आया कि जो Haemoglobin है वो किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, अपना जो उसका फंक्शन है, किस तरीके से जो oxygen का ट्रांसपोर्ट है, जो भी 97% जो भी oxygen का ट्रांसपोर्ट हो रहा है oxyhemoglobin के फॉर्म में, वो किस तरीके से हो रहा है। आशा है इस वीडियो में आप लोगों को एक अच्छे एग्जाम्पल के तौर में अपने लोगों ने समझाने की कोशिश की है, तो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगली वीडियो में अपने लोग, अ, कुछ Haemoglobin के जो टर्म्स हैं, जो टर्मिनोलॉजी है, उसके बारे में थोड़ा सा जानने वाले हैं। Haemoglobin से रिलेटेड जो बातें एन सी ई आर टी में दी हुई हैं उसके बारे में जानेंगे। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया था और इस वीडियो में अपने लोगों को इसी पर्टिकुलर जो टॉपिक है उसके बारे में बात करनी थी। आप लोगों को एक स्टोरी के फॉर्म में समझाने की कोशिश की है ताकि आप लोगों को एक अच्छे तरीके से समझ में आए।
कि किस तरीके से जो oxyhemoglobin और Haemoglobin में जो फ़र्क है वो थोड़ा क्लियर हो जाए हमारे ब्रेन में। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपकी कोई क्वेरी है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हम लोगों तक अपनी बात पहु-, बात पहुंचा सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आ रहा हो, आपको कुछ भी नया सीखने को मिला हो इस वीडियो में, तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।